हरे कृष्णा, राधे राधे भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। आप सभी को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम करवा चौथ की संपूर्ण पूजा विधि जानेंगे कि किस प्रकार से हमें करवा चौथ का पूजन करना चाहिए। इसका जो पूजन होता है मुख्य रूप से शाम के समय किया जाता है। सुबह के समय सिर्फ संकल्प लिया जाता है, सिंपल साधारण सी पूजन किया जाता है। शाम के समय प्रदोष काल में इसका विशेष रूप से पूजन किया जाता है। लेडीज ग्रुप में भी करती हैं, आप इस तरीके से अकेले में भी इस पूजन को कर सकते हैं। तो देखिए, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चौथ जो है चतुर्थी तिथि के दिन जो है करवा चौथ मनाया जाता है। तो देखिए, एक चौकी लगाएं, उसके ऊपर लाल या पीला वस्त्र बिछाएं, आसन बिछाएं और चौकी का जो दिशा है आप पूर्व दिशा में या फिर उत्तर पूर्व दिशा में लगाएं और इस तरह से करवा चौथ माई का फोटो या कैलेंडर लगाएं, साथ में शिव परिवार का जो है पूजन करें। तो देखिए भक्तों, इस पूजन में जो है कलश की स्थापना जरूर से करनी चाहिए, जो कि विशेष पूजन होता है। तो मैंने यहाँ पर अष्टदल कमल बना लिया है और पीतल का या फिर तांबे का आप कलश ले सकते हैं, मिट्टी का भी कलश ले सकते हैं। उसके ऊपर चंदन से या फिर रोली से स्वास्तिक बना लें। कंठ में यहाँ पर कलावा बांध देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर अष्टदल कमल पर रख देंगे। तो देखिए भक्तों, यहाँ पर जो है मैं चावल का यूज़ कर रही हूँ। तो आप कलश में जल जल डाल दीजिए, गंगा जल डाल दें, इस तरह से कंठ तक भर देना है। और इसके अंदर हमें डालना है लौंग, इलायची, सिक्का, सुपारी, रोल, अक्षत और या हल्दी पाउडर। ये सभी चीज़ें आपने डालनी है, जो कि मैं हर एक वीडियो में बताती हूँ कि कलश स्थापना हमें क्या क्या सामग्री डालनी होती है। इसका फुल वीडियो भी हमारे चैनल पर है, आप वहाँ जा करके देख सकते हैं। उसके बाद में पंच पल्लव जो है हम अच्छी प्रकार से सजा लेंगे। आप चाहे तो रंगोली भी बना लें और जहाँ पर आप पूजन कर रहे हैं वहाँ पर भी रंगोली बना सकते हैं, क्योंकि रंगोली से सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं, आकर्षित होते हैं हमारी पूजा की ओर। तो देखिए, हमने यहाँ पर दीप कलश की स्थापना कर ली है। आप देखिए, सबसे पहले हमें चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए जो है जल का करवा भरना है। मैंने मिट्टी का लिया है, अगर आपके पास किसी भी धातु का यानी पीतल का हो तो आप ले सकते हैं। उसमें आप अक्षत पुष्प डाल दीजिएगा, ढक्कन लगा दीजिएगा इस प्रकार से। और यह हमें करवा माई के सामने ही लगाना है। मैंने यहाँ पर अक्षत भरे हैं, आप कोई भी अनाज ले सकते हैं, गेहूं ले सकते हैं, चीनी भर सकते हैं। और देखिए, चार अंक का विशेष महत्व होता है, तो मैंने यहाँ पर मीठे में बताशा रखा है चार। और देखिए, हम यहाँ पर एपन जो होता है गेहूं के साथ या चावल के आटे में हल्दी डाल करके घोल तैयार करते हैं। फिर इसे तेरह तेरह टिकिया लगाते हैं करवे के ऊपर। अगर एपन आपके यहाँ पर यूज नहीं होता हो तो आप यहाँ पर तेरह तेरह टिकिया रोली की कुमकुम की भी इस तरीके से लगा सकते हैं।
तो देखिए हमने एक और करवा लिया है जिसमें हमें जो है मीठा करवा भरना होता है। जैसे आप इसमें ड्राई फ्रूट भर सकते हैं या फिर लड्डू, मिठाई, खील, बतासा भर सकते हैं। मैं यहाँ पर मीठी लाई फिक्की वाली है वो डाल रही हूँ। आप यहाँ पर लड्डू भी भर सकते हैं, मखाने भी भर सकते हैं, ड्राई फ्रूट भी भर सकते हैं और मैंने यहाँ पर बताशे भर दिए हैं। तो भक्तों यह है सुहागिन स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु के लिए इस व्रत पूजन को करती हैं। तो देखिए उसके जीवन में आए हुए सभी संकटों को समाप्त करने के लिए इस पूजन को करती हैं। तो देखिए हम एपन से इस प्रकार से तेरह टिकियां हम एपन की लगा देंगे। तो इस तरह से हमारा कलश तैयार हो जाता है। उसके बाद हम यहाँ पर अक्षत भर देंगे। तो देखिए सर्वप्रथम द्रौपदी ने अर्जुन के लिए इस व्रत को किया था और जिन लड़कियों की सगाई शादी हो जाती है तो वह भी इस व्रत पूजन को कर लेती हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर जो है कलश में रुई लगा करके टोटी को बंद कर दिया है। यदि आपके यहाँ पर सींकें लगाई जाती हों गोवर्धन की तो चार या सात सींकें आप लगा सकते हैं। तो जो चार सींकें होती हैं वो चौथ के नाम की होती हैं। यदि हम सात सींकें लगाती हैं तो वो सात बहुएं सात बेटों के नाम की लगाई जाती है। मैंने एक पान के पत्ते के ऊपर गणेश जी और शिवलिंग और साथ में गौरी मैया को हमने स्थापित किया है और अक्षतों से हम यहाँ पर चंद्रमा का जो है आकार दे देंगे, क्योंकि हम करवा चौथ के दिन चंद्रमा की पूजा करते हैं। तो इस प्रकार से हमने बना लिया है और साथ में हम धूप दीप की स्थापना कर लेंगे। और देखिए मैं सभी देवी देवता का आवाहन एक ही बार में कर रही हूँ, आप चाहें तो अलग अलग भी कर सकते हैं। उनसे प्रार्थना कीजिए कि हे सभी देवी देवताओं, हे माता पार्वती, हे गौरी गणेश, हे शिव शंकर भगवान, हे चौथ मैया, आप सभी हमारी चौकी पर विराजमान हो जाएं और अपनी पूजा करने का सौभाग्य हमें प्रदान करें। ऐसा बोलते हुए हम अक्षत और पुष्प भगवान के चरणों में छोड़ देंगे। तो देखिए भक्तों, पूजन करने से पहले आप एक दिन पहले अपने हाथों में मेहंदी लगा लें और पूरे सोलह श्रृंगार करके ही इस पूजन को करें। शादी का जोड़ा पहने, यदि शादी का ना हो सके तो कम से कम शादी वाली चुनरी ओढ़ करके जरूर से पूजन करना चाहिए। हम यहाँ पर जल का छींटा लगा देंगे, इस प्रकार से शुद्धिकरण पवित्रीकरण कर लेंगे। आप आचमनी भी कर सकते हैं। भक्तों यह जो विधि है वास्तव में यह थोड़ी विस्तृत विधि है। वास्तव में पूजन इसी प्रकार से करना चाहिए। ये जो पूजन होता है गौरी गणेश भोलेनाथ जी का पूजन होता है विशेष रूप से। तो देखिए जो है अभिषेक भगवान भोलेनाथ को अत्यधिक प्रिय होता है। पंचामृत से स्नान कराएंगे, उसके बाद शुद्धोदक स्नान करा देंगे। तो मैंने यहाँ पर सभी को शुद्धोदक स्नान करा दिया है। भक्तों करवा चौथ जो होती है एक तिथि होती है।
जिसकी हम पूजा करते हैं माई के रूप में। तो हमने यहाँ पर जो है स्नान कराने के बाद में जनेऊ समर्पित कर दिया है और चंद्रमा भगवान को भी हमने यहाँ पर जनेऊ समर्पित कर दिया है। माता रानी को हम वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। आप चाहें तो चुनरी भी अर्पित कर सकते हैं। भक्तों, शिवलिंग को, शिवजी भगवान को अभिषेक अत्यधिक प्रिय होता है, इसलिए आज के दिन हो सके तो आप शिवलिंग का अभिषेक जरूर से विशेष रूप से करें, क्योंकि यह जो विशेष रूप से पूजन होता है ना, वह गौरी गणेश भगवान शिव का ही होता है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर गणेश जी को रोली से, चंदन रोली से टीका करेंगे और आप भगवान शिव जी को सफ़ेद चंदन या अष्टगंध चंदन से टीका लगाएं। जो सभी देवताओं की जो भी प्रिय वस्तुएं होती हैं वो जरूर से अर्पित करनी चाहिए, इससे हमारे भगवान जो है प्रसन्न होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि चौथ माई जो है वह एक तिथि है, हम तिथि की पूजा करते हैं। और देखिए भक्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया भक्तों, ये जो पूजन होता है ना, यह शाम के समय किया जाता है प्रदोष काल में। तो देखिए, यानी कि चंद्र उदय होने वाला हो उससे एक डेढ़ घंटे पहले आप इस पूजन को शुरू कर दें। तो देखिए, हम यहाँ पर जितनी भी करवा चौथ की फोटो में, माई में जितने भी सात भाई सात पत्नियां हैं और देवरानी जेठानी है, चांद सूरज है, हम सभी को यहाँ पर चंदन रोली से टीका करेंगे, अक्षत समर्पित करेंगे। तो इस तरह से हम माता को तीन बार सिंदूर अर्पित करेंगे और जो सिंदूर बच जाता है वो अपने हाथ में सिंग चूड़ी में लगा ले और मांग में सजा ले। चंद्र देवता को हम सफेद चंदन अर्पित करेंगे और इत्र लगा करके कॉटन में सभी को समर्पित कर देंगे। भक्तों, यह जो पूजन हमने पूजा की सारी तैयारियां कर ली थी, वह आप दोपहर के समय करने के बाद में आप अपने पूरे सोलह श्रृंगार करें। हो सके तो नए वस्त्र पहने, नए वस्त्र नहीं होते हैं, नहीं हो सकते हैं तो आप शादी की जो जोड़ा पहन लें, तो शादी की चुनरी तो अवश्य रूप से ओढ़नी चाहिए। गणेश जी को हमने यहाँ पर दूर्वा अर्पित कर दिया है, आप गुड़हल का फूल अर्पित कर सकते हैं। तो देखिए भक्तों, करवा चौथ का व्रत महिलाएं पति की लंबी आयु के लिए, दीर्घ आयु के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए जो है आज श्रद्धा और आस्था के साथ करती हैं। और जो ये व्रत होता है करवा चौथ, ये निर्जला निराहार व्रत रखा जाता है, इसमें कुछ खाया पिया नहीं जाता है। और आज के दिन लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, सुई का, सुई चाकू का यानी तेज धार वाली चीजों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो देखिए भक्तों, करवा चौथ की पूजा अक्सर महिलाएं ग्रुप में करती हैं और एक दूसरे के साथ करवा बदल करके यह पूजा की जाती है। करवा चौथ पर महिलाएं अकेले भी पूजा कर सकती हैं, जैसे कि मैं इस विधि को दिखा रही हूँ। और इसमें पूजा में छलनी का विशेष महत्व होता है, क्योंकि छलनी के माध्यम से ही हम चांद को देखते हैं और अपने पति को देखते हैं।
गौरा मैया को हम यहाँ पर सोलह श्रृंगार की सामग्री भेंट करेंगे। तो बाद में हमें माता से सुहाग भी लेना होता है। तो सुहाग लेना किस प्रकार से है उसका भी वीडियो मेरे चैनल पर है, आप वहां जाकर के देख सकते हैं सुहाग लेने की विधि, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो देखिए हमने माता को दो दो चूड़ी लाल पहना दी है, सिंदूर अर्पित कर देंगे तीन बार, और जो नेल पेंट वगैरह है, महावर है, आप जरूर से लगाएं और अपने पैरों में भी लगाएं। इस प्रकार से हम धूप दीप दिखा देंगे। तो भक्तों जो ये व्रत होता है सुहागिन महिलाएं करती हैं और जिनकी सगाई हो जाती है वो भी इस व्रत पूजन को करती हैं। तो इस दिन महिलाएं सुबह के वक्त सरगी खा करके इस दिन की शुरुआत करती हैं और फिर पूरे दिन निर्जला व्रत करती हैं। शाम करवा माता की पूजा करते हैं और साथ में ही कथा कथा का जो है पाठ करती हैं। फिर चंद्रमा माता को चंद्रमा चंद्र उदय होने के बाद चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत खोलती हैं। तो जैसे भी जो भी आपने भोग प्रसाद रखा है बना करके उसका भोग लगाए, ऋतुफल का भोग लगाए, बताशे का भोग लगाए, सफेद मिठाई का भोग लगा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हमारे यहाँ पर अट्ठावड़ी चढ़ाई जाती है। मैंने यहाँ पर आठ पूड़ियाँ देसी घी में तली हैं, हलवा और जो है एक सेब फल रखा है और साथ में एक बताशा मतलब रख दिया है। आप दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई का भोग प्रसाद अर्पित कर सकते हैं, जो कि हमें सासू माँ को बायने के रूप में देना होता है। तो ये हम भोग लगा देंगे, वो रख देंगे चौकी पर। तो देखिए भक्तों जो है और पति के चरण छूकर सदा सुहागन रहने का आशीर्वाद लेकर अपना व्रत पूर्ण करती हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पूरे विस्तार से बता रही हूँ, जो भी हमें अपने सासू माँ को या देवरानी जिठानी को देना है, वस्त्र निकाल लें, सोलह श्रृंगार की सामग्री रखें, दक्षिणा रखें और चौकी पर ही रख लें, क्योंकि हमें मिनस करके देना होता है। और चौथ मैया को हमें यहाँ पर नारियल जटा वाला पानी के साथ में कुछ दक्षिणा रख करके भेंट जरूर से करना है। तो देखिए भक्तों करवा चौथ का जो पूजन है कब है और इसका शुभ मुहूर्त क्या होगा, पूजा करने का समय क्या होगा, शुभ समय क्या होगा, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां जा करके चेक कर लीजिएगा और शुभ मुहूर्त में ही इस पूजन को कीजिएगा, तभी आपको शुभ फलों की भी प्राप्ति होगी। तो देखिए भक्तों हमने यहाँ पर पूजन कर लिया है। और देखिए भक्तों जो ये पूजन है, यदि आपने यहाँ पर पूजन कर लिया है भक्तों, ये जो कथा है किसी किसी के यहाँ पर सुबह दोपहर में सुनी जाती है, किसी किसी के यहाँ पर शाम को कथा सुनी जाती है। तो दुर्वा की नाल, पुष्प और गेहूं के दाने या फिर चावल के तेरह दाने लेकर के हमें करवा चौथ माई की कथा पढ़नी है, विनायक जी की कथा सुननी है। उसके बाद जो है कथा का वीडियो मैंने अलग कर दिया है, वहां जाकर के कथा सुन सकते हैं। और ये जो कथा सुनने के बाद में अक्षत पुष्प दुर्वा लिया है, ये अपने चुनरी वाले कोने में बांध लीजिएगा। जब हम चंद्रमा को अर्घ्य देंगे तो इसी को लेकर के हमें चंद्रमा को अर्घ्य देना होता है।
और जो हम यहाँ पर अग्यारी भी की जाती है आज के दिन, तो अग्यारी आप जरूर से करें, बहुत ही शुभ रहता है। तो मैंने यहाँ पर गाय के उपले को सुलगा लिया है और चंदन रोली से हम यहाँ पर टीका कर देंगे। नारियल का टुकड़ा रखा है, फूल समर्पित कर देंगे, प्रार्थना करेंगे अग्निदेव से। तो देखिए भक्तों, मैंने यहाँ पर बताया बहुत ही शुभ रहता है, आप इस तरह से पूजन जरूर से करें। और घी की आहुतियां देंगे सबसे पहले गणेश जी के नाम की और नवग्रह के नाम की, चंद्र देवता के नाम की, भगवान शिव जी की और गौरा मैया के नाम की। उसके बाद में हम हवन सामग्री डालेंगे। तो देखिए एक भक्त का कमेंट आया था, दीदी हम एक बार बोलते हो कि गणेश जी के नाम की आहुतियाँ देनी है, फिर आप कहते हो 108। तो देखिए भक्तों, जितनी भी आपके पास समय हो, श्रद्धा हो, आप अपने अनुसार हवन की आहुतियाँ दे सकते हैं। और जो भी आपने भोग प्रसाद चढ़ाया है उसमें से थोड़ा थोड़ा आप अग्नि में डाल दीजिएगा, क्योंकि अग्नि में जो भोग प्रसाद हम डालते हैं ना, वो सूक्ष्म रूप से सभी देवी देवताओं के पास पहुंच जाता है। तो ये अग्यारी आप करवा चौथ के दिन जरूर से करें। उसके बाद में हमें करनी होती है कपूर से आरती। तो देखिए भक्तों, यदि सब जैसे कि कथा सुनने के बाद में 7 बार करवे की अदला बदली करें, उसके बाद इस जल से भरे करवे को रात में चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए रखा जाता है। करवा कैसे फेरा जाता है, करवे में क्या क्या भरा जाता है, इसका वीडियो भी अलग से मैं आपको डाल दूंगी, आप जरूर देख लीजिएगा संपूर्ण विधि के साथ, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है तो इसमें सभी जानकारी देना थोड़ी मुश्किल है। तो आप हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जो भी हम अब वीडियो अपलोड करें तो आपको सबसे पहले उस नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। तो हम यहाँ पर ओम चंद्रमसे नमो नमः, ओम चंद्रमसे नमो नमः मंत्र का जाप करेंगे, आरती उतार लेंगे। अग्नि देवता का भी आप आरती कर लीजिएगा। यदि कोई आरती नहीं आती है तो आप शिव भगवान की आरती गा सकते हैं। ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। तो ये वाली आप आरती गा सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर जो आरती कर लिए हैं, उसके बाद में जो है आरती को हम यहाँ पर ठंडा कर देंगे, शीतलीकरण करेंगे, पवित्रीकरण कर लेंगे। तो देखिए भक्तों, हमारे यहाँ पर जो है बायना ना चंद्रमा जो ढलने से पहले यानी चंद्रमा उदय होने से पहले पहले हमें जो सासू माँ के लिए बायना निकाला है, भोग प्रसाद निकाला है, वो हम रात होने से पहले ही अपनी सासू माँ को दे देते हैं, उनके चरण स्पर्श कर लेते हैं। यदि आपकी सासू माँ नहीं है तो आप अपनी जिठानी को या फिर ननद को दे सकते हैं। यदि जिठानी, ननद और सास भी नहीं है तब आप मंदिर में जाकर किसी पंडितानी को दे सकते हैं, या फिर जो कथा सुनाने आती हैं तो आप उनको भी दान में दे सकते हैं। सुहाग का सामान ज़्यादा दान कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय करवा चौथ माई अवश्य लिखें।